Hello everyone, welcome to Abhipedia powered by Abhimanyu IAS। और पंजाब एलाइड की क्लास के अंदर आज हम डिस्कस करेंगे analogy. यस, जो स्टूडेंट्स प्रिपेयर कर रहे हैं punjab govt के एग्जाम के लिए, उनके लिए आज की क्लास काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ओके, जो लॉजिकल रीजनिंग के अंदर analogy बेसिकली होती क्या है? यस, analogy क्लासिफिकेशन दोनों इंपॉर्टेंट है। अभी आज की क्लास में analogy करेंगे, उसके बाद क्लासिफिकेशन करेंगे। तो सबसे पहले पता होना चाहिए कि analogy है क्या। analogy बेसिकली है क्या? Yes, this is correspondence, that means बस समानता देखनी है हमने, ठीक है। तो अपने पास में जो analogy पे बेस्ड क्वेश्चन आते हैं तो उसके अंदर क्या होगा कि आपको ये चेक करना है कि अपने पास में जो रिलेशन गिवन है सेम रिलेशन दूसरे किस वेरिएबल के अंदर है। ओके, ये आपको फाइंड आउट करना है। तो पता चल गया analogy का मीनिंग क्या है। यस, अब हम देखते हैं कि इसके अंदर क्वेश्चन कैसे कैसे आते हैं। analogy के अंदर जो क्वेश्चंस आते हैं उसके अंदर बेसिकली चेक किया जाता है कि आपकी जनरल नॉलेज कितनी है, आपको कितनी अवेयरनेस है, ठीक है। अब उसके अंदर आपको कुछ अलग से मैं ये नहीं कह सकती कि ये रूल है बच्चे, ये याद कर लो आप और इसके बेस पे आपका analogy का जैसा मर्जी क्वेश्चन आ जाए आप कर लोगे, ठीक है। मैं आपको आज के क्लास के अंदर ये बता रही हूँ कि किस तरह के क्वेश्चन आएंगे और कैसे आपने इसको प्रिपेयर करना है। ओके, तो देखिए अगर हम बात करते हैं क्वेश्चंस की तो सबसे पहले जो क्वेश्चंस आते हैं वो इस तरह के आते हैं। जब भी analogy का क्वेश्चन आएगा आपके पास में क्या गिवन है, जैसे यहाँ पे है हमारे पास में क्या है, न्यूज़पेपर कॉलन प्रेस, फिर आपके पास में प्रोपोर्शन का साइन है और उसके बाद क्लॉथ कॉलन। इसको हमने ऐसे नहीं पढ़ना, ऐसे नहीं रीड करना है। क्या लिखोगे इसको, क्या समझोगे इसको, क्या अंडरस्टैंड करना है हमने कि newspaper is related to press. क्या पढ़ेंगे हम, newspaper is related to press, same way cloth is related to what. समझ आई बात कि न्यूज़पेपर जैसे कि प्रेस के साथ न्यूज़पेपर का जो रिलेशन है, तो बताओ क्लॉथ का आ, किसके साथ सेम रिलेशन होगा। ओके, तो अब हमें पता है न्यूज़पेपर और प्रेस को देख के हमें क्या पता है कि न्यूज़पेपर प्रेस के अंदर छपता है, न्यूज़पेपर प्रेस में छपता है। That means कि हमें अब क्या पता लगाना है कि जो क्लॉथ है वो कहाँ पे बनता है। तो क्लॉथ कहाँ पे बनता है? अब अगर हमारे पास ऑप्शन हम देखें तो ऑप्शन में सबसे पहले आ रहा है टेलर। टेलर क्लॉथ पे काम करता है, क्लॉथ से कपड़े सीता है, बट वो क्लॉथ बनाता नहीं है, ठीक है। टेक्सटाइल, टेक्सटाइल भी एक तरह से कपड़ा ही हो गया, उसका सिनोनिम हो गया। फाइबर, फाइबर भी नहीं है, बनता का है ये तो मटेरियल हो गया। अब यहाँ पे मटेरियल की बात नहीं हो रही, कह रहा है कि कहाँ पे बनता है, तो यहाँ पे आएगा फैक्ट्री और मिल। दो ऑप्शन है जिसके अंदर हमारे पास में आता है कि हाँ जी क्या हो सकता है। तो क्लॉथ बच्चे फैक्ट्री में नहीं बनता, क्लॉथ बनता है मिल के अंदर। अपने पास कहते हैं ना कपड़ा मिल, है ना। लोग, काफी लोग बोलते हैं तो कब ये क्या है अपने पास में, क्लॉथ किस में बनता है, मिल के अंदर। So answer is E. Confusion होती है बच्चों को फैक्ट्री और मिल के अंदर, फैक्ट्री आंसर नहीं आएगा, आंसर आएगा मिल। ओके, नेक्स्ट देखिए, अगर हम बात करते हैं नेक्स्ट की, तो अभी मैंने आपको क्या कहा कि आपकी जीके चेक होती है यहाँ पे। अब देखो यहाँ पे क्या है, Bombay is related to Maharashtra as Trivandrum is related to what. अब हमें पहले पता होना चाहिए कि बॉम्बे महाराष्ट्र से कैसे रिलेट कर रही है। Bombay is the capital of Maharashtra, है ना, राजधानी है महाराष्ट्र की। तो बताओ त्रिवेंद्रम किसकी राजधानी है? यस, त्रिवेंद्रम किसकी राजधानी, अब ये आपको पता होना चाहिए। ओके, तो यहाँ पे है अपने पास में कैलकाटा, गुजरात, राजस्थान, केरला एंड सिक्किम। तो हाँ जी, जल्दी से बताएंगे क्या आएगा अपने पास में। हाँ जी, क्या आएगा? केरला। डन, क्लियर है सभी को, कोई डाउट इसके अंदर? नेक्स्ट देखिए, अब इनसे क्वेश्चन से आपको क्या यहाँ पे क्या हो रहा है कि मैं ये नहीं कहूंगी कि यही क्वेश्चन आएगा। यहाँ से हमें क्या पता चल रहा है कि हमें ये भी याद करना है कि हमें हर एक स्टेट की कैपिटल पता होनी चाहिए, कोई भी आ सकता है, ठीक है ना। दूसरा पॉइंट है, नेक्स्ट देखें तो नेक्स्ट क्वेश्चन है vigilant alert then viable to what. Yes, vigilant is related to alert, same way viable is related to what. Vigilant alert क्या है, ये सिनोनिम्स है, तो वाइबल का सिनोनिम चाहिए हमें, सिंपल सी बात है। तो वाइबल का सिनोनिम क्या आएगा? Yes, you have five options. Active, this is option one. Okay, yes, active, gentle, hopeless, feasible and useful. And we know that viable का क्या होगा? Feasible. So option D is the correct answer. क्या आएगा? Option D is the correct answer. Okay, yes, next देखिए, नेक्स्ट है doctor is related to nurse, same way dash is related to follower. अब देखो यहाँ पे, यहाँ पे था डॉक्टर नर्स। अब जो डॉक्टर है उसके अंडर कौन काम करता है? नर्सेज काम करती हैं, ठीक है ना। अब यहाँ पे फॉलोवर के आगे नहीं है, यहाँ पे क्या है कि जो नर्स का रिलेशन जो डॉक्टर के साथ है वो हमें फॉलोअर का इस क्वेश्चन मार्क के साथ बताना, मीन्स ये पहले है अपने पास में। अभी जो लास्ट क्वेश्चन था आपने देखा कि लास्ट क्वेश्चन के अंदर क्या था आपके पास में, क्वेश्चन मार्क कहाँ था? बाद में था। मीन्स इसका जो रिलेशन इसके साथ है, हमें इसका रिलेशन आगे जो फर्दर वर्ड आएगा उसके साथ फाइंड आउट करना था। अभी क्या है आपके पास में, यहाँ पे है क्वेश्चन मार्क, दैट मीन्स कि जो इसका रिलेशन इसके साथ है आपको इसका रिलेशन इसके साथ फाइंड आउट करना है, ठीक है। दैट मीन्स व्हाट कि नर्स जो है वो किसको फॉलो करती है, डॉक्टर को फॉलो करती है। सेम वे फॉलोअर किसको फॉलो करते हैं? हाँ जी, फॉलोअर किसको फॉलो करते हैं? लीडर को फॉलो करते हैं। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा आपके पास? यस, लीडर आ जाएगा।
ओके, हाँ जी, क्लियर। नेक्स्ट देखिए, अब इसके अंदर भी अलग-अलग टाइप के क्वेश्चन आते हैं, मैं सभी करा रही हूँ आप लोगों को। वीडियो को शेयर कर दीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ में। हाँ जी, वीडियो को शेयर कर दीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ में। जिन्होंने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर लीजिए। ओके, जिन्होंने free warm up course को रजिस्टर नहीं किया, free warm up course को रजिस्टर कर लीजिए। Okay, free warm up course को रजिस्टर करने का बेनिफिट आपको क्या होना है कि वहाँ पे आपको जो भी अलाइड पे लेक्चर जाता है वो सभी लेक्चर विद पीडीएफ अवेलेबल है आपके स्टेप बाय स्टेप, ठीक है। तो ये आपको हेल्पफुल रहेगा। तो free warm up course को आप रजिस्टर कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन में लिंक अवेलेबल है। हाँ जी, जल्दी से आंसर बताइए। शाबाश। देखो क्या है यहाँ पे, cattle herd sheep, yes cattle herd. अब इसका रिलेशन क्या है, cattle herd, that means a group of cattle, group of cattle is called herd. Cattle के ग्रुप को क्या कहते हैं हम, हर्ड कहते हैं। सेम वे शीप के ग्रुप को क्या कहेंगे? हाँ जी, ये भी आपको पता होना चाहिए कि ग्रुप का क्या है, किसी भी पर्टिकुलर ग्रुप को क्या कहते हैं। यस, तो शीप के ग्रुप को क्या कहते हैं? हाँ जी, शीप के ग्रुप को क्या कहते हैं? Flock. Okay, so answer will be flock. Yes, next देखिए, नेक्स्ट है आपके पास फ्लो रिवर। अब ये भी याद करना है आपने, ठीक है। अब नेक्स्ट क्या है, flow river stagnant. Flow means बहना, ठीक है, जिसका अंदर मीन्स क्या है कि जो रिवर है, रिवर क्या करती है, फ्लो करती है, चलती है, ठीक है। स्टेंजेंट, स्टेंजेंट मीन्स खड़ा हुआ, मीन्स एक जगह रुका हुआ। तो अब बात है कि जो रुका हुआ रिवर का पानी क्या होता है, फ्लो करता है। अब रुका हुआ पानी किसमें होता है, rain. Yes, first option is rain. Rain का पानी तो चलता है, गिरता है ना। स्ट्रीम, स्ट्रीम का भी चलता है, कैनल भी। तो यहाँ पे क्या है, पूल। पूल जो होता है उसका पानी खड़ा हुआ होता है। पूल क्या होता है, अपने पास में एक तालाब टाइप्स होता है और उसके अंदर पानी सिर्फ उसी के अंदर ही रहता है, आगे चलता नहीं है, ठीक है। तो आंसर क्या आ जाएगा आपके पास, pool will be the correct answer. Okay, yes, next देखिए, नेक्स्ट है आपके पास paw cat. Okay, is same relation of hoof. Yes, as paw is related to cat, same way hoof is related to what? पाव। पाव किसको बोलते हैं, पंजे बोलते हैं ना, पंजे किसके पंजे, कैट के। कैट के क्या होते हैं, पंजे होते हैं ना। इसी तरह से हूफ किसके होते हैं, हूफ मीन्स खुर। खुर किसके होते हैं, लैम्ब, एलिफेंट, लॉयन और हॉर्स। हाँ जी, किसके होते हैं, हॉर्स के। That means horse is the correct answer. Okay, yes, horse is the correct answer. Next question देखिए, नेक्स्ट है आपके पास Yes, ornithologist is related to bird, same way archaeologist is related to what? हाँ जी, जो बर्ड की स्टडी करते हैं, यस, बर्ड्स पे जो स्टडी करते हैं, जो उसकी, तो उसको क्या बोलते हैं? यस, ऑर्निथोलॉजिस्ट, ठीक है। यस, इसी तरह से आर्कियोलॉजिस्ट कौन होता है? आर्कियोलॉजिस्ट वो होता है जो आर्कियोलॉजी की स्टडी करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे अपने पास में आंसर क्या आ जाएगा? आर्कियोलॉजी। ओके, दैट मीन्स कि हमें ये भी लर्न करना है कि हाँ जी, किसी भी पर्टिकुलर फील्ड की स्टडी जो करता है उसको क्या कहते हैं, ठीक है। हाँ जी, उसको क्या कहते हैं, ये भी आपको लर्न करना है। डन। यस, कोई पर्टिकुलर पर्सन क्या काम करता है वो भी हमें लर्न करना है। हमने ये भी लर्न करना है कि कोई भी पर्टिकुलर पर्सन है, कोई भी वो क्या यूज करता है अपना काम करने के लिए, वो भी आपको लर्न करना है। तो ये सभी analogy के लिए बच्चे प्रैक्टिस चाहिए। यस, analogy के लिए आपको मैक्सिमम टू मैक्सिमम क्वेश्चंस करने हैं, ठीक है। यस, तो नेक्स्ट बताइए जल्दी से। यस, नेक्स्ट है आपकी स्क्रीन पे। Yes, peacock India bear to what? Peacock is related to India, same way bear is related to what? अब हमें पता है पिकॉक क्या है। Yes, peacock is national bird of India. कैसे रिलेट कर रहा है इंडिया से? It is a national bird of India. अब बियर भी कुछ ना कुछ नेशनल है। बियर क्या है? एनिमल है। अब वो नेशनल एनिमल कौन से कंट्री का है? Yes, bear is national animal of which country? Yes, Australia, America, Russia और इंग्लैंड। अब ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। अगर आपकी जीके अच्छी है तो आप यहाँ पे अटेम्प्ट कराओगे, अदरवाइज क्वेश्चन रह जाएगा। इसलिए maximum to maximum question solve करने हैं। यस, analogy पे maximum to maximum question solve करने हैं आपने, ठीक है। यस, तो यहाँ पे क्या हो गया? बियर, बियर किसका है? रशिया का नेशनल एनिमल है। सभी को याद करना है कि बियर क्या है? रशिया का नेशनल एनिमल है। यस, नेक्स्ट देखिए। हाँ जी, अब नेक्स्ट टाइप क्या है? अभी जो क्वेश्चन आ रहे थे ना आपके पास में, वो क्या आ रहे थे? कोलन की फॉर्म में आ रहे थे ना, कोलन की फॉर्म में आ रहे थे, स्टेटमेंट की फॉर्म में नहीं थे। अब analogy के अंदर क्वेश्चन स्टेटमेंट की फॉर्म में भी आ जाते हैं। जैसे यहाँ पे ये क्या है? Doctor is related to patient. पहले हम क्या कर रहे थे, पहले आपके पास ऐसे लिखा हुआ आ रहा था, अगर मान लो यही था तो ये यहाँ पे अपना पास doctor is related to patient, same way lawyer Is related to what. पहले ऐसे आ रहा था क्वेश्चन आपके पास में, अभी क्या है क्वेश्चन आपको स्टेटमेंट के फॉर्म में मिल रहा है। तो दोनों एक ही बात है, कोई फर्क नहीं है। जस्ट अगर आपको पता है कि हाँ जी इसका मीनिंग ये है या इसका मीनिंग ये है, इजी है, जस्ट समझना क्या है। Doctor is related to patient. अब डॉक्टर का रिलेशन पेशेंट से, पेशेंट डॉक्टर के पास कब आ रहा है, जब उसको उसकी जरूरत, जब वो बीमार है तो वो अपने इलाज के लिए किसके पास आएगा, डॉक्टर के पास आएगा, ठीक है। इसी तरह से लॉयर के पास कौन आता है अपनी प्रॉब्लम को लेके, यस डॉक्टर के पास पेशेंट आता है अपनी प्रॉब्लम को लेके, अपनी बीमारी को लेके। अब क्वेश्चन है कि same way lawyer is related to what, lawyer के पास कौन आता है, यस लॉयर के पास अपनी प्रॉब्लम लेके कौन आता है बताइए, कस्टमर, अक्यूज्ड, मैजिस्ट्रेट और क्लाइंट। सभी को पता है कौन आता है, client. That means what, answer is client. Okay, clear है। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पे देखिए क्या है। यस, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है यहाँ पे आपके पास, museum is related to curator. Yes, museum is related to curator in the same way prison is related to what? Museum is related to curator. Curator कौन होता है, जो म्यूजियम की देखभाल करता है, म्यूजियम का जो भी है सारा कार्यभार संभालता है, ठीक है, उसको बोलते हैं हम क्यूरेटर। अब कह रहा है प्रिजन इज रिलेटेड टू, अब जो प्रिजन है, प्रिजन का जो कार्यभार संभाल रहा है, प्रिजन का सारी की सारी प्रिजन से रिलेटेड जो देखभाल कर रहा है उसको क्या कहते हैं, यस मैनेजर, मॉनिटर और जेलर और वार्डन। यस क्या कहेंगे, क्या कहेंगे, सबको पता है जेलर होता है ना, हम सभी को पता है कि जेल के अंदर जेलर होता है ना, तो यहाँ पे क्या आएगा आपके पास में, जेलर आएगा। ओके, यस नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पे, soap is related to wash in the same way broom is related to what? Yes, soap is related to wash. Soap किस लिए काम आती है, वॉश करते हैं उससे हम, ठीक है, साफ करते हैं। सेम वे ब्रूम, ब्रूम से क्या करते हैं हम, सफाई करते हैं, है ना, क्लीन, डस्ट, स्वीप और फ्लोर। क्या आएगा? अब इसके अंदर काफ़ी बच्चे कंफ्यूज रहते हैं कि हाँ जी क्लीन करूँ मैं या स्वीप करूँ या मैं डस्ट करूँ, फ्लोर तो कोई भी नहीं करेगा ना। तो यहाँ पे क्या होता है, स्वीप करने के लिए क्या मतलब उसको जब हम ब्रूम है उसको क्या बोलते हैं, स्वीपिंग कर रहे हैं, ठीक है। तो क्या आएगा आपके पास में, जो लोग झाड़ू का जी काम करते हैं तो उसको हम स्वीपर भी बोलते हैं ना, तो क्या हो गया, स्वीप आएगा। क्लियर? यस, नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पे देखिए। Yes, wax is related to grease, wax is related to grease in the same way milk is related to. अब देखो यहाँ पे पहले रिलेशन देखो, wax is related to grease, wax से क्या बनती है, ग्रीस बनती है, ठीक है। In the same way milk is related to what, milk से क्या बनता है। अब मिल्क से क्या बनता है यहाँ पे, अब हमारे पास में है ड्रिंक, ड्रिंक करने में काम आता है, घी, कर्ड, प्रोटीन, प्रोटीन मिलता है मिल्क से, बट यहाँ पे क्या कह रहा है कि बनता क्या है, तो ये दोनों ही बनते हैं, घी भी बनता है, कर्ड भी बनता है। अब आंसर क्या आएगा, अब यहाँ पे हमने बताना है कि प्राइमरी एलिमेंट क्या है, ठीक है ना। तो मिल्क से पहले कर्ड बनेगी, कर्ड के बाद घी बनेगा ना, तो यहाँ पे क्या आएगा आपके पास में, कर्ड आएगा आंसर। इस क्वेश्चन को ध्यान से समझ लीजिए, आंसर इसका कर्ड आएगा, घी नहीं आएगा। अब डिपेंड करता है, कई बार ऑप्शन में घी नहीं होता, बट यहाँ पे तो ऑप्शन में घी है ना, that means what कि यहाँ पे क्या आएगा अपने पास में, कर्ड आएगा। कर्ड ना होके यहाँ पे कुछ और होता और घी होता, फिर हम घी को सेलेक्ट कर लेते, ठीक है। यस, क्लियर। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है walk is related to run, in the same way breeze is related to what, walk is related to run. पहले हम धीरे धीरे वॉक करते हैं और उसके बाद में स्पीड ले लेते हैं। That means what कि वॉक को अगर हम फास्टर मोड में देखें तो क्या हो गया, वो रन हो गया, ठीक है। Yes, same way breeze, breeze होती है जो हल्की हल्की सिमी सिमी सी है ना हवा चल रही होती है, उसको हम बोलते हैं ब्रीज। और जो तेज हवा चलती है उसको क्या बोलते हैं, कोल्ड, डस्ट, विंड और एयर। हाँ जी, क्या कहते हैं उसको, विंड कहते हैं। क्या कहते हैं, विंड कहते हैं। तो आंसर क्या आएगा आपके पास में, विंड आएगा। ओके, यस, क्लियर है। यहाँ पे हमने इंटेंसिटी गिवन है कि अगर धीरे है तो उसको हम क्या कह रहे हैं, और उसी को अगर तेज कर दिया जाए तो क्या हो जाएगा। तो जब धीरे है तो उसको वॉक कह रहे हैं, और उसे अगर उसी को तेज कर दिया जाए तो वो रन हो गया। सेम वे ब्रिज क्या होगी, हवा जो धीरे धीरे बिल्कुल चल रही है उसको हम ब्रिज कहते हैं, और अगर हवा तेज चल रही है तो उसको क्या कहते हैं, विंड कहते हैं। ओके, यस, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है थर्ड टाइप के क्वेश्चन यहाँ पे आ गए हैं। पहला टाइप क्या किया था हमने, जिसमें कॉलम के फॉर्म में क्वेश्चन थे, ठीक है। सेकंड टाइप के अंदर हमने क्या किया है, जहां पे आपके पास स्टेटमेंट के फॉर्म में क्वेश्चन है। अब थर्ड टाइप के अंदर क्या क्वेश्चन है कि आपके पास में कॉलम नहीं गिवन, सिंपल पूरे का पूरा एक रिलेशन गिवन है और ऑप्शन में भी रिलेशन गिवन है। यस, क्वेश्चन में भी रिलेशन है और ऑप्शंस के अंदर भी रिलेशन गिवन है। तो यहाँ पे आप देख रहे हो चौक ब्लैक बोर्ड, चौक किस लिए काम आता है, ब्लैक बोर्ड पे लिखने के लिए काम आता है, ठीक है। अब यहाँ पे ऑप्शन है हमारे पास टाइप, पेंट, टाइपिंग के लिए पेंट नहीं, ठीक है। अब टेबल, चेयर, हाँ जी, चौक से ब्लैक बोर्ड पे लिखते हैं, टाइप से पेंट में लिखते हैं, ऐसे करा करो क्वेश्चन ना, अपने खुद से ही क्वेश्चन करो। हाँ जी, टाइप से पेंट में लिखते हैं, नहीं लिखते। टेबल से चेयर पे लिखते हैं, नहीं लिखते। इंक से पेपर पे लिखते हैं, बिल्कुल लिखते हैं। तो ये क्या हो गया अपने पास में, option C ink paper. Clear है? यस। जो रिलेशन यहाँ पे गिवन है ना, सेम रिलेशन आपने ऑप्शन में से सेलेक्ट करना है। नेक्स्ट देखिए, यहाँ पे देखो, नेक्स्ट करोगे और क्लियरिटी आ जाएगी। Interrupt speak, interrupt skip speak means कि अगर कोई बोलता है और उसको कोई रोकता है तो उसको क्या कहे, इंटरप्ट हो गया, ठीक है ना। इंटरप्ट कर दिया मीन्स रुकावट, रुकावट, ठीक है, किसी भी चीज के अंदर रुकावट मीन्स फर्स्ट क्या है, रुकावट है दूसरे की, क्लियर। अब देखो दैट मीन्स व्हाट कि अगर हम देखें तो ये एंटोनिम्स आ गए उल्ट का, डन। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो क्या आएगा आपके पास, shout shall, intrude enter, concede defend और इंटरफेयर असिस्ट। यस, अगर कोई असिस्ट कर रहा है और उसको कोई इंटरफेयर कर रहा है, मतलब वहां पे रुकावट पैदा कर रहा है, तो यहाँ पे अपने पास में आंसर क्या आ जाएगा, interfere is related to assist. Okay, yes, clear. कोई डाउट किसी को? अगर किसी को कोई भी डाउट है you can comment in the comment section. Yes, comment section में आप कमेंट कर सकते हो। ओके, यस, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट आपके पास ग्लोव हैंड। ग्लव्स को किस में डालते हैं? हैंड में पहनते, हैंड में पहनते। अब देखो नेक कॉलर, नेक को कॉलर में पहनते नहीं, टाई को शर्ट में पहनते हैं, टाई शर्ट पे लगाते, पहनते नहीं है, ठीक है। सॉक्स को फीट में पहनते हैं, यस बिल्कुल ठीक है। कोट को पॉकेट में पहनते नहीं। क्लियर? यस, जैसा रिलेशन यहाँ पे गिवन है उसको उसी तरह से रीड करो और ऑप्शंस में देखो कि हाँ जी मेरा वैसा ही रिलेशन बन रहा है, जिस ऑप्शन के अंदर आपका सेम रिलेशन बन रहा है वो आपका आंसर आ जाएगा। ओके, नेक्स्ट देखिए यहाँ पे क्या है, देखो लॉयर कोर्ट, लॉयर कोर्ट। अब लॉयर का रिलेशन, अभी हमने एक क्वेश्चन और भी किया, वहां पे लॉयर के साथ क्लाइंट था। अब हमने पहले देखना है कि किस टाइप का रिलेशन है, ठीक है। अब लॉयर कोर्ट, लॉयर का कोर्ट से क्या रिलेशन है? लॉयर काम करने के लिए कोर्ट जाता है, लॉयर का काम किसमें है? कोर्ट के अंदर है। लॉयर कहाँ पे बैठता है? कोर्ट में बैठता है, ठीक है। अब देखो, हाँ जी, इसी तरह से केमिस्ट लेबोरेटरी में बैठता है, बिल्कुल जो केमिस्ट होता है वो किस में बैठता है? लेबोरेटरी में। बिजनेसमैन ऑफिस में बैठता है? नहीं, शॉप पे बैठता है अपनी, जो भी उसकी दुकानदारी है, ठीक है। लेबर, फैक्ट्री, एंथिन, क्लियर। तो क्या आ जाएगा? Chemist, laboratory. क्लियर है? हाँ जी बिल्कुल। नेक्स्ट देखें फिर, नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पे, देखिए क्या है, letter word. Yes, letter word, letter, हाँ जी क्या है? लेटर वर्ड मीन्स जब हम लेटर लिखते हैं तो उससे वर्ड बन जाता है, है ना, यही कह रहे हैं। जब हम दो तीन letter means more than two letters होते हैं तो हमारे पास में वर्ड बन जाता है। जैसे फॉर एग्जाम्पल हमने लिखा बुक, बी ओ ओ के, क्या है ये? देयर आर फोर लेटर्स, और इन फोर लेटर्स ये पूरे का पूरा क्या बन गया? एक वर्ड बन गया। दैट मीन्स कि हमारे पास में रिलेशन क्या है यहाँ पे कि जो फर्स्ट वन है उससे सेकंड बिल्ड हो रहा है, ठीक है। फर्स्ट वन को अगर हम बढ़ा देते हैं तो उससे क्या हो रहा है? सेकंड बिल्ड हो रहा है। तो अब देखो पेजेस बुक, यस, अगर हम बहुत सारे पेजेस को इकट्ठा करके एक बना देते हैं तो क्या बन जाती है? बुक बन जाती है, बिल्कुल सही है। यस, प्रोडक्ट फैक्ट्री रॉन्ग हो जाएगा, क्लब पीपल रॉन्ग हो जाएगा, यस क्लब से पीपल तो नहीं बनते, ठीक है, होमवर्क से स्कूल नहीं बनता, तो क्या आ जाएगा अपने पास में? First one is the correct answer.
Okay, yes, first one is the correct answer. Pages से क्या बनती है? बुक बनती है। लेटर से वर्ड बनते हैं, पेजेस से बुक बनती है। ओके, ये टाइप क्लियर है? यस। अब नेक्स्ट टाइप हम करने वाले हैं। नेक्स्ट टाइप क्या कहती है आपके पास में? नंबर analogy. क्या आ गई है? Number analogy. नंबर analogy के अंदर क्या है, जैसे अभी हमने analogy की, उसके अंदर हमारे पास में जो था हमारी जीके को चेक करने के लिए एक तरह से है कि हमें रिलेशन फाइंड आउट करना है, ठीक। यहाँ पे भी हो तो वही रहे, रिलेशन हमारे पास में एक गिवन है, दूसरा फाइंड आउट करना है, बट यहाँ पे क्या है, नंबर की फॉर्म में। यहाँ पे क्या है आपके पास में, नंबर की फॉर्म में है। तो यहाँ पे नंबर से हमने डिसाइड करना है कि जो पहले वाले जो दो नंबर है इनके बीच में क्या रिलेशन है, and we want to find out the second number which have the same relation with this one. Okay, तो अब यहाँ पे देखो 21 is related to 3, means 21 से 3 बिल्ड करा हमने। अब 21 से 3 कैसे बनेगा? अगर मैं 21 को 7 से डिवाइड कर देती हूँ तो मेरे पास क्या बन जाएगा? 3 बन जाएगा। डन। सेम वे 574 से क्या बनेगा? अब यहाँ पे रिलेशन क्या है हमारे पास में? डिवीजन का रिलेशन है, डिवीजन का रिलेशन है दोनों नंबर में, तो दूसरे में भी क्या होगा? सेम रिलेशन हमने देखना है। तो रिलेशन क्या है? 574 को अगर मैं डिवाइड कर देती हूँ 7 से, तो ये क्या आ गया आपके पास में? सात आठ छप्पन सात दूनी चौदह, that means 82। So answer क्या आ जाएगा आपके पास में? 82। हाँ जी, क्लियर। जब नंबर्स है तो उसके अंदर क्या होगा? नंबर से एक नंबर से दूसरा नंबर बन रहा है, क्या दैट मीन्स कि कोई ना कोई ऑपरेशन परफॉर्म हो रहा है, plus minus multiplication division square cube, कुछ भी लग सकता है, ठीक है। हाँ जी, क्या रिलेशन हो सकता है? जैसे हमने नंबर सीरीज के अंदर रिलेशंस करते हैं ना नंबरों के बीच में, वैसे ही है। क्या हो सकता है आपके पास? प्लस माइनस मल्टीप्लिकेशन डिवीजन, दोनों का कॉम्बिनेशन, ठीक है। उसके बाद में स्क्वायर क्यूब, कोई भी हो सकता है, स्क्वायर रूट क्यूब रूट। तो हमने पहले रिलेशन देखना है और सेम रिलेशन दूसरे पे अप्लाई करना है। ओके, नेक्स्ट देखिए, यस, अब बताइए 327, yes 3 is related to 27, same way 4 is related to what? 3 से 27 बन रहा है। अब अगर हम देखें तो 3 से 27, अगर मैं 9 से मल्टीप्लाई करूँ तो 27 बनेगा, यही आएगा मेरे माइंड में सबसे पहले। अब 4 को 9 से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास 36 आना चाहिए, 36 तो ऑप्शन में है नहीं। अब दूसरा रिलेशन ढूंढेंगे, ठीक है ना। अगर हमारे पास में ऑप्शन में होता तो हम ये वाला रिलेशन, क्योंकि वहाँ पे जो ऑप्शंस है ना वो उसी के अकॉर्डिंग गिवन है कि हाँ जी क्या लॉजिक लगा है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो अब क्या रिलेशन है, 3 से 27 का आप कोई दूसरा रिलेशन देखो। हाँ जी, अगर मैं 3 का क्यूब कर देती हूँ क्या आएगा? तीन तिया नौ, नौ तिया सत्ताईस, दैट मीन्स 27 आएगा, ठीक है। अब 4 का अगर मैं, अब रिलेशन क्या है क्यूब का, अगर मैं 4 का क्यूब करती हूँ तो कितना आएगा? चार चौके सोलह चौके चौठ, और ये हमारी ऑप्शन में है, ये हमारी ऑप्शन में है, दैट मीन्स कि हम ये सेलेक्ट कर लेंगे।
डन? यस, हाँ जी बताइए, क्लियर है सभी को? कोई डाउट हो कमेंट सेक्शन में कमेंट कर देंगे, कमेंट सेक्शन में कमेंट कर देंगे। अगर आप लोगों को लग रहा है कि इस तरह के क्वेश्चंस आप इजीली कर पा रहे हो देन वेल एंड गुड। अगर आप लोगों को लगता है कि हाँ जी और तो ठीक है, औरों में तो लॉजिकल्स हैं, ठीक है ना, जैसे कि मान लो ब्लड रिलेशन ही कर रहे हैं, हमें पता है कैसे सॉल्व करना है, हम एग्जाम में कराएंगे, बट इसके अंदर हमने मैक्सिमम टू मैक्सिमम क्वेश्चन करने। अब अगर बच्चों को प्रॉब्लम आती है क्वेश्चन कहाँ से लेके आए, क्वेश्चन कहाँ से सेलेक्ट करें, तो बच्चे अपना जो माइक्रो कोर्सेज है, यस माइक्रो कोर्सेज के अंदर लॉजिकल रीजनिंग के अंदर क्वेश्चंस अवेलेबल है, वहां से आप क्वेश्चंस ले सकते हो, ठीक है। यस माइक्रो कोर्सेज में जाओगे, कोई अगर आपको प्रॉब्लम आती है तो आप कमेंट सेक्शन में मुझे कमेंट करके बता देना। माइक्रो कोर्सेज के अंदर जाओगे आप, ठीक है, माइक्रो कोर्सेज के अंदर लॉजिकल रीजनिंग में जाएंगे, लॉजिकल रीजनिंग में analogy के अंदर जब आप जाओगे, जब आप analogy के अंदर जाओगे तो वहां पे आपको क्वेश्चंस मिलेंगे और स्टडी नोट्स मिलेंगे, ठीक है। आपको जो क्वेश्चंस रिक्वायर्ड है, जितने भी आप जैसे क्वेश्चंस है तो आप उन क्वेश्चंस को सेलेक्ट कर लोगे, आपको क्वेश्चंस मिल जाएंगे। और जो क्वेश्चन मिलेंगे वो भी आपको टेस्ट की फॉर्म में मिलेंगे, that means कि और भी ज़्यादा बेनिफिशियल हो जाएगा। टेस्ट को आप अटैम्प्ट करोगे आपको पता चल जाएगा इतने क्वेश्चन आते हैं। टेस्ट को अटेम्प्ट करने के बाद में मान लो 50 का टेस्ट आपने अटेम्प्ट कर लिया, ठीक है, अब उस 50 में से जितने आते हैं उतने तो ठीक है, उसके बाद में विद डिस्क्रिप्शन आपको पूरे के पूरे सारे के सारे क्वेश्चंस अवेलेबल हो जाएंगे टेस्ट लॉग में जाके। क्लियर? हाँ जी, फिर भी कोई डाउट आता है you can comment in the comment section. बेटा analogy और क्लासिफिकेशन पे तो प्रैक्टिस ही है, ठीक है ना, जितनी प्रैक्टिस करोगे ना उतने लॉजिक्स क्लियर होंगे, ठीक है। इसमें लेक्चर की आपको जरूरत नहीं है, आपको पता चल गया कि हाँ जी इस तरह के क्वेश्चंस आते हैं, यहाँ से आपको पता चल गया, ठीक है। अब क्या करना है, एंड नेक्स्ट स्टेप क्या है, प्रैक्टिस। तो प्रैक्टिस तो आपने खुद नहीं करनी है, ओके यस। तो ये अपने पास में आ गया। नेक्स्ट देखिए फिर, यस, अब जब जल्दी से ये बताओ, 756, 7 is related to 56, same way 9 is related to what? अब यहाँ पे भी अपने माइंड में क्या आता है भाई, क्या 7 से 56, ठीक है ना, दैट मीन्स कि सात आठ छप्पन मीन्स मल्टीप्लाई हुआ होगा, यही आता है ना माइंड में। फर्स्ट हमारे माइंड में आता है मल्टीप्लिकेशन डिवीजन, ठीक है। अब बट अगर मैं देखूं यहाँ पे तो 9 को अगर मैं, यस 9 को अगर हम मल्टीप्लाई करते हैं 8 से तो अपने पास में वैल्यू क्या आ जाती है 72, और 72 तो हमारी ऑप्शन में है नहीं। अब देखो ये जब ये मैंने लाइन लिखी थी यहाँ से कुछ और भी दिखाई दे रहा है, तो ये नहीं आ रहा रिलेशन क्योंकि हमारे ऑप्शन में नहीं, दैट मीन्स कि मुझे दूसरा रिलेशन फाइंड आउट करना है। अब दूसरा देखो 7 8, 7 8 दैट मीन्स कि कंसेक्यूटिव नंबर्स हैं, कंसेक्यूटिव नंबर को मल्टीप्लाई कर रहा है, 7 के बाद 8 आ रहा है तो 9 के बाद क्या आएगा, 10 आएगा, सीधा इसको 10 के साथ में मल्टीप्लाई कर लो, क्या आ गया 90। आप चेक करो ऑप्शन में है, यस 90 ऑप्शन में है, बिल्कुल है, तो आंसर क्या आ गया आपके पास में 90 आ गया।
क्लियर? यस, नेक्स्ट देखिए, शाबाश। हाँ जी, अब आपके पास में नेक्स्ट टाइप है। नेक्स्ट टाइप क्या है आपके पास में? लेटर analogy. अभी जो फर्स्ट थी, पहले हम वर्ड analogy की, हमने वर्ड analogy पे अलग अलग टाइप्स किए हमने, ठीक है। अब उसके बाद मैंने नंबर analogy आपको कराई और अभी है हमारे पास में yes letter analogy. Letter analogy के अंदर क्या है? यस, सिंगल सिंगल लेटर पे वर्क हो रहा है, ठीक है ना, सिंगल सिंगल लेटर पे वर्क हो रहा है, पूरे वर्ड की बात नहीं हो रही है, ठीक है। अब जैसे हमने पहले क्वेश्चन किया, पहले क्वेश्चन किया हमने Bombay is related to Maharashtra, है ना, तो बॉम्बे एक पूरा वर्ड है, महाराष्ट्र एक पूरा वर्ड है और उसके बीच में एक रिलेशन है, दोनों मीनिंगफुल वर्ड है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है, लेटर के अंदर डिफरेंट लेटर्स आपके पास में गिवन है, आपको letter to letter relation find out करना है। डन। अब हमने देखना है, देखो यहाँ पे ये क्या कह रहा है, A B C D is related to O P Q R, A B C D is related to O P Q R. अब हमने देखना है कि क्या रिलेशन है इन दोनों के बीच में। अब क्या रिलेशन है, वही सेम रिलेशन अब मुझे किस में चाहिए, डब्ल्यू एक्स वाई जेड में। अब हमने देखा कि क्या हो रहा है कि सारे कॉन्जिक्यूटिव लेटर्स है ए बी सी डी, यहाँ पे भी O P Q R consecutive letters हैं, ठीक है। अब ओ ए से ओ, ए से अगर मैं ओ देखूं तो ए मेरा फर्स्ट पोजीशन पे आता है, ठीक है, ए मेरा फर्स्ट पोजीशन पे आता है, ओ, ओ कौन से नंबर पे आता है, 15 पे। दैट मीन्स कि हमारे पास जो डिफरेंस है वो कितने का है, 14 का डिफरेंस है, ठीक है। अब ये भी कॉन्जिक्यूटिव है, ये भी कॉन्जिक्यूटिव है, दैट मीन्स कि सभी के अंदर डिफरेंस कितने का हो गया, 14 का डिफरेंस हो गया, सभी के अंदर 14 का डिफरेंस हो गया। अब यहाँ से देखो, W से मुझे 14 का डिफरेंस चाहिए, 14 का डिफरेंस W, W के बाद X Y Z, तीन तो ये हो गया, तीन ये हो गया। अब आगे तीन के बाद में मुझे 11 और चाहिए, तो 11वें नंबर पे क्या आता है, A B C D E F G H I J K, K की पोजीशन क्या होती है, इलेवेंथ, दैट मीन्स क्या आ जाएगा के। उसके बाद तो कॉन्जिक्यूटिव लेटर्स है, क्या आ जाएगा K L M N. Okay, so answer क्या आ जाएगा, K L M N. Clear? हाँ जी बताओ, कोई डाउट इसके अंदर? पॉइंट क्लियर है? पहले हमने जो गिवन है उन दोनों का रिलेशन फाइंड आउट करना है, सेम रिलेशन जो आपसे पूछा गया है उस पर आपने बिल्ड करना है। डन? यस। हाँ जी, अगर आप लोगों को लग रहा है कि वीडियो हेल्पफुल है, कहीं ना कहीं कुछ सीखा है हमने, तो वीडियो को बेटा लाइक करेंगे, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करेंगे। ओके, यस। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या है, D F H is related to F H D, same way M O Q is related to what? हाँ जी, अब देखो यहाँ पे हमारे पास में क्या है, D F H is related to F H D. This is like coding decoding है ना, जिन्होंने कोडिंग डिकोडिंग कर रखा है ना अच्छे से, उनके लिए ये बहुत इजी है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे तो हमारे पास में सारे लेटर सेम है, सारे सेम लेटर आ रहे हैं, दैट मीन्स कि आगे पीछे किया हुआ लेटर्स को, क्या किया है, पहले बाद के दो लेटर ले लिए उसने एफ और एच, और फिर उसके बाद में फर्स्ट लेटर ले लिया डी, यही हुआ है, यही हुआ है। तो अब इसी तरह से अगर मैं देखूं एम ओ क्यू, तो हम क्या करेंगे भाई, पहले बाद के दो लेटर ले लेंगे और उसके बाद में फर्स्ट लेटर ले लेंगे, तो क्या हो जाएगा O Q M. So option C will be the correct answer. Okay, clear है सभी को? कोई डाउट हो कमेंट सेक्शन में without any hesitation you can comment. Okay, yes. दूसरा पॉइंट देखो बच्चे, एग्जाम बहुत ही पास है तो सभी को एक Test Series तो मस्ट है ना। आप लोगों को ये देखना है कि मेरी प्रिपरेशन कितनी है, कि कौन सा टॉपिक मेरा प्रिपेयर है नहीं है, ठीक है। तो अगर आप लोगों को कोई भी Test Series रिक्वायर्ड है तो अभिपीडिया की तरफ से सभी जितने भी एग्जाम है सभी की Test Series अवेलेबल है, चाहे वो आपके पास रेवेन्यू अकाउंटेंट है, ठीक है, रेवेन्यू अकाउंटेंट के लिए लगा लीजिए आप, ठीक है। इसके अलावा अलाइड के लिए है, पंजाब पुलिस के लिए है, naib tehsildar के लिए, सभी की Test Series अवेलेबल है, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में लिंक अवेलेबल है, you can take the test series. Okay, yes. अगर कोई फिर भी कोई प्रॉब्लम आती है आपको Test Series से रिगार्डिंग, आपको कोई भी वो है, then you can talk to mister Brijesh. आप जब वहाँ पे जाओगे, अ, Test Series पे तो वहाँ पे उनका नंबर अवेलेबल है, you can talk with him. Okay, yes. So class is over. आज की क्लास में हम इतना ही करेंगे, नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं क्लासिफिकेशन, नेक्स्ट टॉपिक करेंगे हम क्लासिफिकेशन नेक्स्ट संडे को। Okay, thank you.